हेलो बच्चों, हम आज की इस वीडियो में इक्वेशंस ऑफ मोशन के डेरिवेशन के बारे में पढ़ेंगे। हमने पिछले वीडियो में इक्वेशंस ऑफ मोशन के बारे में पढ़ा था, उनका डेरिवेशन पढ़ा था कि उनको कैसे ड्राइव करते हैं। अब हम उस डेरिवेशन को Graphical method से कैसे करेंगे इसके बारे में पढ़ेंगे कि हम Graphical method से कैसे इक्वेशंस ऑफ मोशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ये एक ग्राफ है जिसकी हेल्प से तीनों इक्वेशन को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे मान लेते हैं ये वाई एक्सिस है, सॉरी एक्स एक्सिस, और ये हो गया वाई एक्सिस। तो हम मान लेते हैं कोई ऑब्जेक्ट था जो कुछ देर के लिए you velocity से चला, इसी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी उसकी, यू। यहाँ से वो किसी दूसरी वेलोसिटी से चलना स्टार्ट किया उसने और उसकी वेलोसिटी बढ़ते बढ़ते कितनी होगी, we velocity होगी उसकी यहाँ से यहाँ तक। तो जैसे कि हम देखो ग्राफ से समझते हैं, ये जो वेलोसिटी है ना यहाँ से पहले जो ये वाली थी ये तो वेलोसिटी थी यू, मतलब इनिशियल वेलोसिटी, फिर उसकी वेलोसिटी बढ़ के कितनी होगी, यहाँ तक पहुँच गई। तो ये जो वेलोसिटी होगी ये क्या है उसकी फाइनल वेलोसिटी, इसमें से इतनी वाली इनिशियल वेलोसिटी है और ये बाकी वाली फाइनल वेलोसिटी है। टी उसको टाइम लगा यहाँ तक पहुँचने में। तो ये एक ग्राफ बन गया है किसी भी ऑब्जेक्ट का जो पहले किसी इनिशियल वेलोसिटी you से चल रहा था, उसके बाद उसकी वेलोसिटी बढ़ के कितनी होगी, वी हो गई है। अब हम इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं, जैसे consider the velocity time graph of a body has an initial velocity U. तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, you at point A, जो हमने यहाँ पे पढ़ा था ग्राफ में कि ए पॉइंट पे उसकी इनिशियल वेलोसिटी you थी, and then its velocity change at a uniform rate from A to B in time T, और टी टाइम में वो ए से बी पे पहुंच गया और उसकी वेलोसिटी क्या होगी है, became V, which is equal to B C in the graph. Graph में उसकी वेलोसिटी किसके बराबर हो गई है, बी सी। यहाँ से पहले ए पॉइंट पे था उसकी इनिशियल वेलोसिटी you थी, बी पॉइंट पे पहुंच गया है, वेलोसिटी हो गई है वी। तो ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक की क्या है, बी सी, और यहाँ से यहाँ तक की ओ ए। ये हमने डी पॉइंट मान लिया है, इसके एक पैरेलल लाइन खींच के यहाँ पे ये डी पॉइंट हो गया है। तो अब देखो here initial velocity U, initial velocity क्या है यू, जो कि ओ ए के बराबर है, और फाइनल वेलोसिटी है वी, जो कि बी सी के बराबर है। अब यहाँ पे देखिए जो बी सी है इस ग्राफ में, ये जो लाइन है यहाँ से बी सी, इसको हम किस कैसे लिख सकते हैं, यहाँ बी डी, ये line B D plus D C, ये वाली लाइन डी सी। तो जो पूरी लाइन है बी सी, उसको क्या लिख सकते हैं हम, B D plus D C, ऐसे लिख सकते हैं। और यहाँ पे फिर ये जो डी सी है ये किसके बराबर है, ए ओ के बराबर है। तो डी सी की जगह हम ए ओ लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा B D plus A O, ये किसके बराबर हो जाएगा, बी सी के बराबर।
तो अब आगे चलते हैं, देखिए तो जो v हो गया है, v जो फाइनल वेलोसिटी थी वो किसके बराबर थी, बी सी लाइन के बराबर। बी सी को हम ऐसे लिख सकते हैं B D plus D C. अब डी सी किसके बराबर था, ओ ए के बराबर था, जो हमने अभी पढ़ा। तो यहाँ पे जो फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, बी डी प्लस यू, क्योंकि ओ ए है ना जो ग्राफ में ओ ए, यहाँ पे हम देखते हैं ओ ए, ये जो पॉइंट है ओ ए, ये किसके बराबर है, यू के बराबर है। तो ये किसके बराबर है, यू के बराबर, तो इसकी जगह हम यू लिख देंगे। तो ये हो जाएगा v is equal to B D plus U के बराबर। अब जो बी डी है इसमें ग्राफ में बी डी, दोबारा से एक बार ग्राफ में देखते हैं, जो ये है बी डी, ये वाली लाइन है ये, इसको हम कैसे निकाल सकते हैं। तो जो ग्राफ का स्लोप है ना वो इसके बराबर होगा। तो ग्राफ का स्लोप हम निकालेंगे बी, जो ग्राफ का स्लोप है वो हमें देगा एक्सेलरेशन, क्योंकि ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है हमने पिछले ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में पढ़ा था कि वो हमें एक्सेलरेशन के बारे में बताता है। तो एक्सेलरेशन क्या होगा, slope of the graph. Slope कैसे निकालेंगे, बी डी डिवाइड करेंगे ए डी से, बी डी को डिवाइड करेंगे ए डी से, ये बी डी है, ये है A C. Change in Y axis upon change in X axis, मतलब Y two minus Y one over X two minus X one. ये हमने स्लोप निकालने का फॉर्मूला पढ़ा था। तो वाई टू वाई माइनस ये बी डी है, चेंज इन वाई एक्सिस, और ये हो गया चेंज इन एक्स एक्सिस। तो इससे स्लोप निकाल लेंगे हम। अब जो ए डी है लाइन वो किसके बराबर है, टी के बराबर है। तो यहाँ पे जो बी डी हो जाए, ए को इधर लेके आएंगे, बी डी किसके बराबर हो जाएगा, ए टी के बराबर। तो बी डी की वैल्यू हम ऊपर वाली इक्वेशन में रख देंगे। बी डी की वैल्यू यहाँ पे ए टी हमने निकाली है, तो इस इक्वेशन में हम इसकी जगह क्या रख देंगे, ए टी। तो ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, v is equal to A T plus U, या इसको हम लिख सकते हैं v is equal to U plus A T, जो कि हमारी क्या है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है। तो ये हमारी first equation of motion derive हो जाएगी, जो कि है v is equal to U plus A T. हमने कैसे किया, हम यहाँ पे जो ये लाइन थी ये पूरी, ये क्या है, v। v को हम दो तरीके से लिख सकते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक बी डी है, बी डी प्लस यहाँ से यहाँ तक डी सी है, डी सी के बराबर ऐसे लिख सकते हैं। यहाँ पे जो डी सी है वो किसके बराबर है, यहाँ ए ओ जो कि है यू के बराबर, तो डी सी की जगह you see लिख सकते हैं, बी डी प्लस यू. तो ये वी किसके बराबर हो जाएगा, बी डी प्लस यू. जब हम स्लोप निकालेंगे, स्लोप क्या होगा, B D divide by A D, B D divide by A D. तो बी डी को लिख देंगे बी, जो स्लोप है एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होगा, B D divide by A D. A D किसके बराबर है, ये देखिए यहाँ पे टाइम के बराबर है तो इसकी जगह टी लिख देंगे। तो यहाँ पे बी डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए टी के बराबर। उसको इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो इक्वेशन हो जाएगी v is equal to A T plus U. इसको यू को आगे लिख सकते हैं v is equal to U plus A T, जो कि होगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन। तो ऐसे हमारी फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन मिलती है। अब हम ड्राइव करेंगे सेकंड इक्वेशन को। सेम ग्राफ हमने मान लिया है। Suppose the body travel a distance S in time T, तो टी टाइम में उसने एस डिस्टेंस ट्रेवल, देखो जो सेकंड और थर्ड इक्वेशन है वे दोनों क्या है, सेकंड इक्वेशन है S is equal to U T plus half A T square, तो उसमें S is equal to U T plus half A T square होता है। जो एस होता है वो डिस्प्लेसमेंट होता है, हमने पढ़ा था। और डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं, area under the graph, graph के नीचे जितना भी एरिया होता है वो हम निकाल देंगे, तो वो क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट। और थर्ड इक्वेशन होती है two A S is equal to V square minus U square. यहाँ से एस क्या किसके बराबर हो जाएगा, V square minus U square by two A. तो थर्ड इक्वेशन में भी क्या हम डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं, जो कि किसके बराबर होता है, एरिया अंडर द ग्राफ। तो जो ये ग्राफ में एरिया है, अगर हम इसको, ये जो एरिया, ये ग्राफ हमारा बना था ये वाला, इसके अंडर जो ये इतना एरिया आएगा, ये वाला जो एरिया है ये निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगी डिस्प्लेसमेंट। अब इसको निकालने के दो तरीके हैं। एक तो फर्स्ट ये है कि हम इस ट्रायंगल का एरिया निकाल लें और उसके बाद इसमें ऐड कर दें ये रेक्टेंगल का एरिया। दो तरीके, एक ये तरीका है, दूसरा ये है कि हम इस पूरे ट्रेपीजियम का एरिया निकाल सकते हैं ऐसे। तो यहाँ पे जब हम दो अलग-अलग, मतलब पहले इस ट्रायंगल का निकालेंगे फिर प्लस करेंगे इस रेक्टेंगल का, तो जो इक्वेशन आएगी हमारे पास सोल्व करने के बाद वो आएगी सेकंड इक्वेशन। और जब हम पूरे का निकालेंगे एक साथ ट्रेपीजियम का फॉर्मूला लगा के, तो आएगी हमारे पास थर्ड इक्वेशन। तो हम दोनों का अलग-अलग तरीके से निकालते हैं। तो यहाँ पे the distance travelled by the body in the given graph area in the given given by the area under the velocity time graph. तो जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया है उससे हम डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं। तो डिस्टेंस ट्रेवल टोटल हो जाएगी area of O A B C. हम इस ग्राफ को यहाँ पे ही बना लेते हैं। जो ग्राफ था वो ऐसे था कुछ ऐसे, तो ये ए था, ये डी था। यहाँ पे एक बार हम देखते हैं ऊपर क्या क्या नाम थे पॉइंट के। तो जो ये था बी डी सी ए, तो जो एरिया हो जाएगा ग्राफ का वो क्या हो जाएगा पूरा ए बी सी ओ, ये पूरा एरिया हो जाएगा। तो हम ग्राफ की हेल्प से यहाँ पे एरिया को निकालेंगे। तो सबसे पहले रेक्टेंगल का एरिया, जो नीचे वाला रेक्टेंगल था उसका एरिया हम निकालेंगे। उसका एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ क्या है, ओ ए, जो इधर वाली लाइन थी, ऐसे जो एरिया था, तो ये वाली लाइन ये ओ ए थी और ये थी ओ सी, जो ये वाली लाइन थी ये थी ओ सी, ये ए पॉइंट था, ये था ये डी, ये बी, ऐसे था। तो इस रेक्टेंगल का एरिया, ये इसकी लेंथ, ये इसकी ब्रेड्थ, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे ओ ए इंटू ओ सी। तो ये जो लेंथ थी ये यू के बराबर थी और नीचे वाला टी के बराबर था, तो you into T, ये क्या हो जाएगा यू टी। अब हम ट्राइंगल का एरिया निकालेंगे। ट्राइंगल का एरिया देखते हैं। अब ऐसे हमारा ग्राफ था, ये ए पॉइंट था, ये क्या था बी पॉइंट, ये डी पॉइंट और ये सी पॉइंट, ओ पॉइंट। अब इस ट्रायंगल का हम एरिया निकालेंगे। ट्रायंगल का एरिया होता है one by two into base into height. तो बेस इसका ये है और हाइट इसकी ये वाली है। तो बेस जो ए डी है, ए डी किसके बराबर है, टी के बराबर, क्योंकि ये लाइन क्या थी, टी। अब जो बी डी था वो हमने फर्स्ट इक्वेशन, ये बी डी जो हमने फर्स्ट इक्वेशन में ड्राइव किया था किसके बराबर आया था, ए टी के बराबर आया था। तो बी डी की जगह हम रख देंगे ए टी और इसकी जगह टी, तो ये टोटल हो जाएगा, टी को टी से मल्टीप्लाई करेंगे टी स्क्वायर, ये हो जाएगा हाफ ए टी स्क्वायर। तो जो रेक्टेंगल है उसका एरिया आया यू टी और जो ट्रायंगल थी उसका एरिया आया हाफ ए टी स्क्वायर। तो दोनों कंबाइंड करेंगे, S is equal to U T plus half A T square हो जाएगा, जो कि हमारी क्या है, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है। अब जो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है उसको हम कैसे ड्राइव करेंगे, यहाँ पे एक देखने वाली बात ये है कि जो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन होती है उसमें टी नहीं होता है, ये टी की वैल्यू उसमें नहीं होती है। तो हम उसको एलिमिनेट करेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम डायरेक्ट ट्रेपीजियम का फॉर्मूला लगाएंगे। ट्रेपीजियम का एरिया जो पूरा हमारे पास ये एक फिगर बना था, ये पूरा क्या है, एक ट्रेपीजियम है। ट्रेपीजियम क्या होता है, दो पैरेलल साइड होती हैं, अपोजिट साइड का एक पेयर पैरेलल होता है और एक पैरेलल नहीं होता है। तो ये वाली साइड ये पैरेलल नहीं है और जो ये वाली साइड है ये पैरेलल है। तो ऐसा हमारे पास एक डायग्राम है, ये ओ पॉइंट, ये ए पॉइंट, ये बी, ये सी और यहाँ पे था डी पॉइंट। तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, one by two into sum of parallel side, ये दो पैरेलल साइड हैं ये वाली, इनका सम इंटू हाइट। हाइट जो क्या है ट्रेपीजियम की हाइट ये वाली जो है वो।
तो चलते one by two sum of parallel side, parallel side A O plus B sorry D C, तो A O plus C B, C B यहाँ से लेके और यहाँ तक ये पूरी साइड क्या हो जाएगी, ऐड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे ओ सी जो कि हाइट है यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अब इनकी वैल्यू रखेंगे, ए ओ ये इसकी वैल्यू you है तो ए ओ की जगह हमने रखा यू जो कि ये रखा हमने। अब सी बी ये पूरी किसके बराबर थी, वी के बराबर थी, इसकी जगह हमने वी रखा। ओ सी जो कि टी के बराबर थी तो हमने इसकी जगह टी रख दिया। तो इक्वेशन क्या बन गई हमारे पास, S is equal to one by two into U plus V into T. अब टी तो होता नहीं है सेकंड सॉरी थर्ड इक्वेशन में, तो टी की वैल्यू हम क्या करेंगे, यहाँ से रिमूव करेंगे। कैसे करेंगे, जो फर्स्ट इक्वेशन थी हमारी v is equal to U plus A T, उसमें से हम टी की वैल्यू निकालेंगे, टी को इस साइड रखेंगे, बाकी सबको उधर ले जाएंगे, तो टी किसके बराबर आ जाएगा, v minus U by A. तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, v minus U by A. तो टी की जगह हम ये वैल्यू रख देंगे, तो टी की जगह हमने वैल्यू रखी u minus V by A. तो पूरी इक्वेशन यहाँ पे बन जाएगी। देखिए वन बाई टू था तो टू को हमने ऐसे ही रखा, ऊपर बन गई you plus we था और टी की जगह हम क्या रखेंगे, v minus U by A, v minus U by A. अब वन बाई टू आगे था मल्टीप्लाई में तो टू यहाँ पे आ जाएगा, तो ये वाली जो इक्वेशन है ये ऐसी हो जाएगी क्योंकि वो टू हमने यहाँ पे लिख लिया है। तो इक्वेशन बन जाएगी ये S is equal to U plus V U minus V by two A, ये इक्वेशन बन गई। अब ये जो है ये एक आइडेंटिटी आपने पढ़ी होगी, A plus B into A minus B, ये किसके बराबर होता है, A square minus B square के बराबर होता है। तो इसकी जगह हम लिख लेंगे A square minus B square. अब ए यहाँ पे क्या है, ए है हमारा वी और बी क्या है यू, तो V square minus U square बन जाएगा, ये डिवाइड है टू ए, टू ए को हम इधर लेके जाएंगे तो ये बन जाएगा two A S is equal to V square minus U square. ये हमारी क्या बन गई है, ये हमारी होगी है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। तो तीनों इक्वेशन हमने ड्राइव की हैं। कैसे ड्राइव की हैं, एक ग्राफ से सिंगल, पहले हम इस ग्राफ को समझते हैं। पहले तो हमने सिंपल फर्स्ट इक्वेशन बिल्कुल ईजी है, सेकंड में हमने क्या किया, सेकंड में इसका एरिया निकालेंगे, एरिया अंडर the graph, क्योंकि सेकंड इक्वेशन में एस की वैल्यू निकालनी होती है जो कि डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट कैसे निकलता है, एरिया अंडर the graph. तो एरिया दो तरीके से निकाल सकते हैं, एक तो इस ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे प्लस ये रेक्टेंगल कर देंगे, इससे हमारी सेकंड इक्वेशन आएगी, या फिर डायरेक्ट पूरा हम ट्रेपीजियम का फॉर्मूला लगा सकते हैं, उससे हमारी थर्ड इक्वेशन आएगी। तो ऐसे हमने दो इक्वेशन निकाली हैं। अब आगे पढ़ेंगे हम Circular motion के बारे में, uniform circular motion. Circular motion क्या होता है, आपको पता है जब कोई चीज़ सर्कल में मूव करती है तो उसको क्या बोलते हैं, uniform circular motion. When an object move along a circular path then its direction of motion keep changing at every point. क्योंकि जब कोई भी ऑब्जेक्ट होगा वो Circular motion में मूव करेगा तो हर एक पॉइंट पे उसकी डायरेक्शन क्या होगी, ऐसे चेंज होती जाएगी। तो हर एक पॉइंट पे वो अपनी डायरेक्शन क्या करेगा, चेंज करेगा। Since the velocity change due to continuous change in the direction. अब डायरेक्शन चेंज होगी तो इसका मतलब क्या है, वेलोसिटी भी क्यों चेंज होगी, क्योंकि वेलोसिटी क्या होती है, वेलोसिटी को हम तीन तरीके से चेंज कर सकते हैं, या तो स्पीड चेंज करेंगे, या फिर उसकी डायरेक्शन चेंज करेंगे, या दोनों चीज़ें। तो यहाँ पे डायरेक्शन जो है वो हर एक पॉइंट पे चेंज होती है Circular motion में, तो इसलिए वेलोसिटी भी हर एक पॉइंट पे चेंज होगी। Therefore the motion along a circular path is said to be accelerated. और जब वेलोसिटी चेंज होती है तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पे एक्सेलरेशन हो रहा है, तो उस मोशन को हम कैसा बोल सकते हैं, एक्सेलरेटेड मोशन बोल सकते हैं। अब यहाँ पे डायरेक्शन क्या होगी वेलोसिटी एक्सेलरेशन की, तो जो वेलोसिटी है उसकी डायरेक्शन टेंजेंट के अकॉर्डिंग होगी। जैसे मान लेते हैं हमें इस पॉइंट पे वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी है, तो इस पॉइंट पे हमें इस सर्कल, जो ये Circular motion है, जिस सर्कल का ये चक्कर लगा रहा है, इसकी एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे। तो ये जो टेंजेंट होगी किसी भी पॉइंट पे, वो वहाँ पे वेलोसिटी की डायरेक्शन बताएगी। मान लेते हैं इस पॉइंट पे हमें वेलोसिटी निकालनी है, तो यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे। टेंजेंट क्या होती है, टेंजेंट जैसे कोई भी सर्कल होता है उसमें टेंजेंट क्या होती है, जैसे इस पॉइंट पे हमें टेंजेंट ड्रा करनी है तो हम उस पॉइंट को सेंटर के साथ मिलाते हैं और वहाँ पे एक 90 डिग्री का एंगल बना देते हैं। तो ये जो लाइन बनेगी ये क्या होती है, टेंजेंट। तो एक पॉइंट पे सिर्फ हम एक ही टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं क्योंकि एक पॉइंट पे 90 डिग्री का एंगल एक ही होता है। तो वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है, अगर आपसे पूछा जाए कि Circular motion में वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होती है, तो वो अलोंग टेंजेंट होती है और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन हमेशा सेंटर की तरफ होती है। किस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी। वेलोसिटी हमेशा अंदर की तरफ चेंज हो रही है, हमेशा अंदर की तरफ आ रही है। तो जो Circular motion में एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या होगी, toward the centre. In uniform circular motion direction of velocity at any point will be along the tangent at that point. Velocity की डायरेक्शन टेंजेंट के अकॉर्डिंग होगी और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या होगी, toward the centre of the circle, circle के सेंटर की तरफ होगी एक्सेलरेशन की डायरेक्शन। अब velocity of a uniform circular motion will be, velocity क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब डिस्प्लेसमेंट, सर्कल में डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, जितना बाहर से चक्कर लगाया, मतलब उसकी सरकमफ्रेंस, और सरकमफ्रेंस होती है टू पाई आर, तो टू पाई आर हो गई डिस्प्लेसमेंट बाई टी। तो Circular motion में वेलोसिटी क्या हो जाएगी, टू पार, two pi r by T. अब ये कुछ टॉपिक हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का। तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, ये देखिए, the angle subtended at the centre of a circle By the initial and final position of the body moving along a circular path is called the angular displacement. इसको समझते हैं अच्छे से कि मान लेते हैं कोई ऑब्जेक्ट पहले इस पोजीशन पे था, उसके बाद यहाँ पे आ गया है, तो ये हो गई है उसने जो डिस्टेंस ट्रेवल की। अब इस जो डिस्टेंस थी पहले जो जहाँ था और बाद में जहाँ पहुँच गया, उसको जब हम सेंटर से मिलाते हैं उस लाइन को, तो जो एंगल बनता है उसको हम बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। जो ये डिस्प्लेसमेंट हुई ये वाली, ये क्या होगी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की यूनिट क्या होती है, रेडियन, क्योंकि एक सॉलिड एंगल बनता है और सॉलिड एंगल की यूनिट होती है रेडियन, जो कि आप आगे क्लासों में पढ़ोगे। अभी के लिए आप इतना ही ध्यान रखोगे कि जो Angular velocity होती है उसकी यूनिट क्या होती है, रेडियन। अब एक रेडियन एंगल कितना होता है, इस ये एंगल हो गया थीटा, इसको हम कैसे निकाल सकते हैं, ये जो डिस्टेंस है ये डिवाइड कर दें अगर इस रेडियस से, इसमें मतलब थीटा निकालना है तो ए बी जो लेंथ है उसको डिवाइड कर दें हम, ये आर मान लेते हैं रेडियस ऑफ द सर्कल जो कि है ओ बी, इससे डिवाइड कर दें हम तो क्या आ जाता है, थीटा की वैल्यू आएगी। अब इसको हम एल से लिख देते हैं तो ए बी होगी एल और रेडियस होगी आर, तो थीटा किसके बराबर हो जाएगा, एल बाई आर. मतलब अगर हमें एंगल निकालना है तो किसके बराबर हो जाएगा, जो लेंथ ऑफ आर्क जो कि ये वाली लेंथ है इसको डिवाइड कर देंगे हम रेडियस से, तो क्या आ जाएगा, एंगल की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। अब ये थीटा की यूनिट क्या है, रेडियन, ये हो गई रेडियन। अब ये रेडियन, एक रेडियन कितना होगा, अब यहाँ पे देखते हैं थीटा किसके बराबर है, एल बाई आर के। अगर हम एल की वैल्यू वन रख दें और आर की भी वैल्यू रख वन रख दें तो थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन के बराबर आ जाएगी। इसका मतलब वन रेडियन एंगल कब होगा, जब जो लेंथ ऑफ आर्क और लेंथ ऑफ रेडियस दोनों बराबर हो जाएंगी। मतलब ये जो लेंथ है ये, ये बराबर होगी इस रेडियस के, तब जो एंगल बनेगा ना सेंटर के साथ, वो एंगल क्या होगा, वन रेडियन का एंगल होगा, उसको हम बोलते हैं one radian. The angle subtended at the center of the circle by an arc equal in the length of radius of circle is called one radian. जब रेडियस के बराबर लेंथ होगी आर्क की, तो जो एंगल बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, एंगुलर, उसको हम एक रेडियन एंगल बोलेंगे। अब ये तो हो गया एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट के बाद पढ़ेंगे Angular velocity. Angular velocity क्या होती है, नॉर्मल वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट बटे टाइम। तो यहाँ पे भी Angular velocity क्या होगी, angular displacement upon time. Angular displacement हमने अभी पढ़ा है। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो एंगल जब किसी एंगल से, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर सर्कुलर पाथ के अलोंग घूमेगी, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट होगी ये क्या होगी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, और कितना टाइम लेगी उसको टाइम से डिवाइड कर देंगे तो वो आ जाएगी Angular velocity. Angular velocity को हम ओमेगा से लिखते हैं, ये सिंबल सिंबल होता है ओमेगा का, इसको ओमेगा बोलते हैं। ओमेगा से हम डिनोट करते हैं Angular velocity का। तो Angular velocity का फॉर्मूला क्या हो गया, angular displacement upon time. Angular displacement क्या होती है, थीटा रेडियन, जितना एंगल से वो डिस्प्लेस हुई थी, जो कि यहाँ पे जो एंगल बन रहा था ये वाला, बटे टाइम टी सेकंड में। तो फॉर्मूला क्या हो गया, omega is equal to theta by T. Theta क्या थी, डिस्प्लेसमेंट, और टी टाइम। यूनिट क्या हो जाएगी, रेडियन पर सेकंड, क्योंकि थीटा की यूनिट रेडियन और टाइम की यूनिट सेकंड, तो यूनिट हो जाएगी रेडियन पर सेकंड। अब एक्सेलरेशन के बारे में पढ़ेंगे। नॉर्मल एक्सेलरेशन क्या होती है, वेलोसिटी बाई टाइम, मतलब change in velocity by time. तो यहाँ पे एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, change in angular velocity by time. तो change in angular velocity by time, इसको हम अल्फा से डिनोट करते हैं, अल्फा। अब चेंज इन वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, पहले जो वेलोसिटी थी उसको माइनस करेंगे जो बाद में वेलोसिटी हो गई है उससे। तो मान लेते हैं कि Angular velocity, पहले Angular velocity को हम ओमेगा से लिखते हैं, पहले वन थी, थोड़ी देर बाद वेलोसिटी होगी ओमेगा टू, और टाइम कितना लगा, टी वन टाइम यहाँ पे था, टी टू टाइम यहाँ पे हो गया है। तो फॉर्मूला होगा change in velocity by time. Change in velocity कैसे निकालेंगे, ये इनिशियल वेलोसिटी थी, ये फाइनल, तो फाइनल में से इनिशियल को घटा देंगे, W two minus W one, जो कि यहाँ पे है W two minus W one, time T two बाद का टाइम है, टी वन पहले का, तो T two minus T one, तो जो ये घटाने के बाद जो आएगा वो क्या आ जाएगा, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो चेंज इन वेलोसिटी मतलब change in angular velocity by time, unit क्या हो जाएगी, टाइम एक बार फिर से आ गया तो रेडियन पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगी यहाँ पे। यूनिट किसकी, एंगुलर एक्सेलरेशन की। ऐसा यूनिट ऑफ एंगुलरेशन क्या हो गया, एंगुलर एक्सेलरेशन की रेडियन पर सेकंड स्क्वायर। अब नॉर्मल जो लीनियर वेलोसिटी हम निकालते हैं और Angular velocity जो होती है उनमें रिलेशन क्या होता है, नॉर्मल वेलोसिटी को वी से लिखते हैं और Angular velocity को ओमेगा से। तो जो नॉर्मल वेलोसिटी होती है वो होती है angular velocity into radius of the circle, जिस सर्कल का वो चक्कर लगा रहा है उसकी रेडियस से। तो नॉर्मल वेलोसिटी अगर हमें निकालनी है Angular velocity से तो उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम रेडियस की सर्कल से, तो हमारे पास क्या आ जाती है, नॉर्मल वेलोसिटी। तो ये नॉर्मल वेलोसिटी जिसको हम लीनियर वेलोसिटी बोलते हैं उसकी रिलेशन हो गई है Angular velocity के साथ। जब हम Angular velocity को रेडियस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाती है, लीनियर वेलोसिटी। तो चैप्टर आपका ख़त्म हो गया है फर्स्ट। एक बार अच्छे से सारी वीडियोज़ को आप देखेंगे और चैप्टर को समझने की कोशिश करेंगे। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मेरे पास मैसेज कर सकते हैं।